Hello to all students, my name is Sumit Rana. बेटा आज हम लोग bsc 2nd year में botany 1st paper का लेक्चर फाइव लेकर आए हैं। इससे पहले हम लोगों ने काफ़ी लेक्चर देख लिए हैं, that means four three two one lecture हम लोगों ने देख लिया है। जिन बच्चों ने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखे हैं वो लेक्चर पहले आप देख लीजिए, उसके बाद में आपको ये नेचुरल Classification सिस्टम जो आज हम लोग शुरू करेंगे वो आपको समझ में आएगा। और सीरियल बाय सीरियल लेक्चर देखने के लिए आप हमारे प्रोफाइल को खोलिए। प्रोफाइल में आप एक तरफ देखेंगे होम लिखा होगा, फिर वीडियो लिखा होगा, फिर ऊपर ही बॉटम में वहाँ पर प्लेलिस्ट लिखा होगा। प्लेलिस्ट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे फोल्डर खुल जाएंगे, उसमें लिखा होगा bsc second year botany first paper. आप जब उसको खोलेंगे तो उसमें आपको सारे सीरियल बाय सीरियल में लेक्चर जो है ना अरेंज मिल जाएंगे और आप उसको इजीली देख सकते हैं और उससे बेनिफिट ले सकते हैं। ओके, तो आज हम लोग यहाँ पर जो डिस्कस करेंगे बेटा वो है नेचुरल Classification सिस्टम, जो कि इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इससे एक लॉन्ग आंसर बनता है, ठीक है। हम लोग देखते हैं क्या है। देखिए, एंजियोस्पर्म के लिए प्रपोज किए गए वह Classification सिस्टम, एंजियोस्पर्म के लिए प्रपोज किए गए वह Classification सिस्टम जो प्लांट के नेचर, ठीक है, यानी कि इसका क्या नेचुरल है, प्लांट के नेचुरल व मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर पर आधारित होते हैं, उसे नेचुरल Classification सिस्टम कहते हैं। यानी कि हम यहाँ प्लांट का जो नेचुरल मार्फोलॉजिकल हुआ है, यानी कि यहां पर जो प्लांट का नेचुरल मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर है, प्राकृतिक जो मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर है, प्राकृतिक रूप पर प्लांट कैसा बना हुआ है, उस लेवल पर हम उसका क्या करेंगे, इसके आधार पर हम इसका क्लासिफिकेशन करेंगे, ठीक है, जिसे ही हम लोग क्या कह देंगे, नेचुरल Classification सिस्टम। सिंपल है और ये काफी इंपॉर्टेंट भी है और इसी का ही यूज किया जाता है इंडिया और इंग्लैंड में अधिकतर। तो नए से यहाँ पर देखिए, इस प्रकार के क्लासिफिकेशन सिस्टम में प्लांट को इनके नेचुरल कैरेक्टर के सिमिलरिटीज व डिसिमिलरिटीज के आधार पर, यानी कि जो प्लांट यहां पर है उसके नेचुरल कैरेक्टर के सिमिलरिटीज, यानी कि जो प्राकृतिक यहां पर लक्षण है उसकी सिमिलरिटीज, यानी कि क्या समानता है और क्या असमानता है, उसके आधार पर डिफरेंट ग्रुप्स में क्लासिफाइड किया जाता है, ठीक है। लाइन से देखिए, natural classification system simple, that means सरल एंड प्रैक्टिकल, हम इसको प्रैक्टिकली करके इसका क्लासिफिकेशन किए हैं। प्रैक्टिकल Classification सिस्टम है जिनका प्रेजेंट समय में, यानी कि वर्तमान समय में, प्रेजेंट टाइम में अत्यधिक उपयोग किया जाता है। तो आज के दौर में, यानी कि जो अभी जो समय चल रहा है, इस प्रेजेंट टाइम में क्या है, नेचुरल Classification सिस्टम को ही आ, क्या किया गया है, मान्यता दी गई है और इसी के लेवल पर, इसी के आधार पर हम लोग क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन सिस्टम को देते हैं, जो भी एक न्यूली फॉर्म ऑर्गेनिज्म खोजा जाता है, डिस्कवर किया जाता है तब। क्लियर। चलिए अब देखिए यहाँ पर जो हमको नेचुरल Classification सिस्टम में एक इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट है बेंथम एंड हुकर, इस पे एग्जाम में आपका लॉन्ग आंसर आता है। तो Bentham and Hooker classification system जो यहाँ पर प्रपोज है वो किस लेवल पर और कैसा यहाँ पर दिया गया है उसी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है एंजियोस्पर्म के लिए प्रपोज किए गए क्लासिफिकेशन सिस्टम में इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन सिस्टम, महत्वपूर्ण वर्गीकरण जो सिस्टम है, important classification system George Bentham व जे एन हुकर, इनका नाम है जॉर्ज बेंथम व जे एन हुकर ने अपनी बुक, अपनी पुस्तक जेनरा प्लांटेरम, आप कहेंगे सर ये तो लीनियस के, हाँ इसी में ही प्रपोज किया है, जेनरा प्लांटेरम में प्रपोज किया है। ठीक है, यह क्लासिफिकेशन सिस्टम इंडिया व इंग्लैंड में, इंडिया और इंग्लैंड में अत्यधिक रूप से यूज किया जाने वाला क्लासिफिकेशन सिस्टम है। चलिए इसके बाद में हम लोग इसका आउटलाइन क्लासिफिकेशन सिस्टम देखते हैं। आउटलाइन क्लासिफिकेशन सिस्टम बोले तो इस जो बेंथम हुकर ने क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया है उसमें क्या क्या इन्होंने रखा है, कितनी फैमिलीज को, कितने ऑर्डर्स को यहाँ पर रखा गया है, उनको हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो हेडिंग डालिएगा। इसके बाद में जब एग्जाम में आपके आए तो आप किस तरीके से लिखेंगे, बिल्कुल पैटर्न बेटा मैं यहाँ पर आपको दे रहा हूँ। इससे आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी थ्योरी से ही तैयार हो रहा है, जहां जहां पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है मैं वो बता देता हूं। उसके साथ साथ यहां पर bentham hooker classification system की थ्योरी भी आपको मिल रही जो इजीली अगर एग्जाम में आ जाए तो आप उसको लिख सकते हैं। ठीक है, तो काफी बेनिफिट आपको यहां से मिल रहा है। अगर मिल रहा है तो लेक्चर लाइक और शेयर कीजिए। ठीक है, ज्यादा से ज्यादा लाइक तो यार कोई करता ही नहीं है, व्यूज इतने सारे हो जाते हैं और लाइक मिलते हैं सौ, डेढ़ सौ, ढाई सौ, तीन सौ इस तरीके से। तो अधिक से अधिक यार लाइक कीजिए तो ज़्यादा कॉन्फिडेंस आता है ना। तो देखिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं आउटलाइन ऑफ क्लासिफिकेशन सिस्टम। जो क्लासिफिकेशन सिस्टम का आउटलाइन यहाँ पर डायग्राम दिया गया है वो अपन लोग समझते हैं। देखिए बेंथम व हुकर द्वारा प्रपोज किया गया प्रपोज किया गया क्लासिफिकेशन सिस्टम में या प्रपोज किए गए क्लासिफिकेशन सिस्टम में सभी फ्लावरिंग प्लांट्स, जितने फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनको, अब यहाँ पर फ्लावरिंग प्लांट समझो हम लोग, देखिए यहाँ पर चौंकिएगा मत, यहाँ पर जिम्नोस्पर्म्स का नाम आ रहा है, पता है आप समझदार हैं, आप लोगों ने जो है ना बीएससी फर्स्ट ईयर में पढ़ा हुआ है, जिम्नोस्पर्म्स में प्लांट के फ्लावर नहीं होता, लेकिन फिर भी यहाँ पर बेंथम हुकर ने कुछ ऐसे स्पेसिफिक कैरेक्टर देखे हैं जिसको यहाँ पर इन्होंने इंक्लूड कर दिया। इसी पर ही डीमेरिट बनेगा जाकर के, समझ रहे हैं, इसी लेवल पर जिम्नोस्पर्म्स को इंक्लूड करने के कारण ही, और भी बहुत सारे कारण हैं, जब मैं इसकी मेरिट और डीमेरिट पढ़ाऊंगा, इसके गुण और दोष पढ़ाऊंगा, वो भी आपका इंपॉर्टेंट है, उस पर भी शॉर्ट आंसर आता है। तो Bentham Hooker Bentham Hooker classification की डीमेरिट और मेरिट पर भी क्वेश्चन आता है, इस बात को याद रखिएगा। तो वो आगे हम लोग देखेंगे। अभी यहाँ पर ये समझिए कि जो ऑल फ्लावरिंग प्लांट्स हैं उनको देख करके इन्होंने क्या किया था, क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया है। तो यहाँ पर दोनों रख दिए, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। एंजियोस्पर्म रखा समझ में आता है, जिम्नोस्पर्म रखा पता नहीं क्यों रखा, कुछ तो उन्होंने देखा है, कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जिनमें फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर था जिसकी वजह से इसको यहाँ पर इंक्लूड कर दिया। क्लियर? चलिए, तो all flowering plant that means gymnosperm plus angiosperms को तीन क्लासेस में क्लासिफाइड किया गया है। कितनी क्लासेस में क्लासिफाइड कर दी है? तीन क्लासेस में क्लासिफाइड कर दिया है।
लाइन से देखिए यहाँ पर लिखा है बेंथम एंड हुकर द्वारा अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम में फॉलोइंग प्लांट्स, यानी कि बहुत सारे प्लांट्स के लिए टोटल दो सौ दो फैमिलीज को नेचुरल ऑर्डर में प्रपोज किया गया है। यानी कि जो फैमिली यहाँ पर रखी गई वो कितनी है, दो सौ दो फैमिली, दो सौ दो फैमिली यहाँ पर इंक्लूड है जो कि आपकी नेचुरल ऑर्डर में यहाँ पर प्रपोज की गई हैं। ठीक है, जिनमें से जिनमें से एंजियोस्पर्म की एक सौ निन्यानवे, एक सौ निन्यानवे का रिचार्ज नहीं करवाना आपको, याद रखना है, एक सौ निन्यानवे स्पीसीज किसकी, एंजियोस्पर्म्स की हैं, और जिम्नोस्पर्म्स की कितनी, तीन फैमिलीज को रखा गया है। यानी कि यहाँ पर एंजियोस्पर्म्स की एक सौ निन्यानवे फैमिलीज रखी गई हैं और जिम्नोस्पर्म्स की कितनी फैमिली रखी गई हैं, तीन फैमिलीज को इंक्लूड किया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने यहाँ पर देखा कि आउटलाइन क्लासिफिकेशन सिस्टम में, अभी और थ्योरी है मैं अभी बोलूंगा उसको आप लिख लीजिएगा। आउटलाइन क्लासिफिकेशन सिस्टम में कितनी फैमिली को रखा गया है, दो सौ दो फैमिली को रखा गया है। इसको कितने क्लास में डिवाइड किया गया है, तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया है। दोनों फैमिली में क्या क्या रखा गया, सॉरी दो सौ दो फैमिली में क्या रखा गया है, तो एक सौ निन्यानवे जो है वो क्या है, एंजियोस्पर्म्स की फैमिलीज हैं, और जिम्नोस्पर्म्स की कितनी है, तीन फैमिलीज हैं। चलिए नई लाइन से मैं यहाँ पर बोल दे रहा हूँ, आप लिख लीजिए, समय की बचत होगी इससे। लिखिए, इन फैमिली को कई ऑर्डर में रखा गया है। इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में एंजियोस्पर्म्स के ऑर्डर को इक्कीस सीरीज, इक्कीस सीरीज, याद रखिएगा इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में इक्कीस सीरीज को प्रपोज किया गया है, इक्कीस सीरीज में क्लासिफाइड किया गया है। इनमें से डाइकॉट की चौदह सीरीज, यानी कि जो डाइकॉट है उसकी कितनी सीरीज यहां पर है, चौदह सीरीज हैं, तथा मोनोकॉट की सेवन सीरीज को इंक्लूड किया गया है। कितनी सीरीज को इंक्लूड किया गया, सात सीरीज को। तो डाइकॉट की कितनी है, चौदह, और मोनोकॉट की सेवन, इसको याद रखिएगा। नई लाइन से एक और पॉइंट लिख लीजिए, बेंथम व हुकर के क्लासिफिकेशन सिस्टम में फॉलोइंग थ्री क्लासेस को रखा गया। मैंने बताया तीन क्लासेस को रखा गया, कौन कौन सी क्लासेस है उनको लिख लीजिए। पहली क्लास लिखिएगा डाइकॉटिलिडॉन, that means जो डाइकॉट है उनकी यहां पर पूरी क्लास बना दी गई, डाइकॉटिलिडॉन। दूसरी जो क्लास इन्होंने दी है वो है जिम्नोस्पर्म। दूसरी क्लास इन्होंने यहां पर किसको रख दिया, जिम्नोस्पर्म। हमको पता है कि जो एंजियोस्पर्म है उसी में डाइकॉट मोनोकॉट होता है। दूसरी बात, जो एंजियोस्पर्म है वो इससे वेल डेवलप, जिम्नोस्पर्म से वेल डेवलप्ड प्लांट्स को यहां पर इंक्लूड किया गया है। तो जो जिम्नोस्पर्म है, जो जिम्नोस्पर्म है वो एंजियोस्पर्म्स का प्रिमिटिव लेवल है, हम ये कह सकते हैं। यानी कि जिम्नोस्पर्म्स में ऐसे प्लांट रखे गए हैं जो एंजियोस्पर्म्स से क्या है, प्रिमिटिवली हैं, बहुत सूक्ष्म, या हम ये कह सकते हैं कि बहुत आधे प्रकार के हैं, पुराने प्रकार के हैं, लेकिन इन्होंने इसको इंक्लूड कर दिया, जिसके कारण ही इनकी डिमेरिट बनेगी और थोड़ा सा कहीं ना कहीं पे ये फेल हो जाते हैं।
फिर थर्ड यहाँ पर लिखिएगा मोनोकॉटिलिडॉन, डाइकॉटिलिडॉन, जिम्नोस्पर्म और मोनोकॉटिलिडॉन। तो ये तीन फैम सॉरी तीन क्लासेस को यहाँ पर इंक्लूड किया गया। अब प्रत्येक क्लास को हम लोग यहाँ पर डिफाइन करेंगे। तो पहली क्लास हेडिंग डालिएगा डाइकॉटिलिडॉन्स, लिख लेता हूँ फिर बताता हूँ। चलिए हम लोग आगे देख लेते हैं क्लास डाइकॉटिलिडॉन। तो क्लास डाइकॉटिलिडॉन क्या कह रहा है, देखिए बेंथम और हुकर द्वारा क्लास डाइकॉटिलिडॉन में उन एंजियोस्पर्म्स को इंक्लूड किया गया है, उन एंजियोस्पर्म्स को इंक्लूड किया गया है जिनके एम्ब्रियो में टू कॉटिलिडॉन्स पाए जाते हैं। कितने कॉटिलिडॉन पाए जाते हैं? दो कॉटिलिडॉन पाए जाते हैं तथा लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन, लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन एवं फ्लावर टेट्रामेरस या पेंटामेरस टाइप का होता है। अब ये देखिए यहाँ पर दो पॉइंट्स लिखे हैं, इनका कहने का मतलब क्या है। देखिए पहली बात तो बेसिकली आप सभी लोग ये जानते होंगे क्योंकि आप लोगों ने अलेवेंथ क्लास में मार्फोलॉजिकल ऑफ फ्लावरिंग प्लांट पढ़ा था, एंजियोस्पर्मिक प्लांट। उसके बाद में जब ट्वेल्थ में आप आए तो वहां पर आपने पढ़ा था sexual reproduction in angiospermic plant, ठीक है। तो यहाँ पर इनके बारे में काफी कुछ बताया गया है, अभी नहीं पता है तो मैं यहाँ पर क्लासिफाइड कर दे रहा हूँ, आप समझ लीजिए। देखिए यहाँ पर कह रहा है लीफ जो होता है वो रेटिकुलेट वेनेशन का होता है। पहले तो ये समझिए टू कॉटिलिडॉन कहने का मतलब क्या होता है। कॉटिलिडॉन कहने का मतलब होता है कि इसके एम्ब्रियो में दो ऐसे उभार या दो ऐसी संरचनाएं डेवलप होंगी जो प्लीम्यूल, ठीक है, और रेडियल के फॉर्म में होंगी। प्लीम्यूल रेडियल कहने का मतलब दो ऐसे फॉर्म बनेंगे जो कि एक तो स्टेम का फॉर्मेशन करवाएगा, दूसरा रूट का फॉर्मेशन करवाएगा। क्लियर ना, समझ में आया? तो यहां पर देखिए क्या है कि एम्ब्रियो में क्या हो रहा है, दो कॉटिलिडॉन बनेंगे, उसके बाद में लीफ में रेटिकुलेट वेनेशन होता है। रेटिकुलेट वेनेशन कहने का मतलब कि आपने देखा होगा गुलहड़ का फ्लावर प्लांट देखा ना, तो गुलहड़ के प्लांट में आपने देखा होगा कि उसकी जो लीफ होती है उसमें काफी इस तरीके से है ना, इस तरीके से अरेंजमेंट पाया जा रहा है लीफ में। ये तो ये जो वेनेशन है बन नहीं पा रहा अच्छे से, और यहाँ पर जो वेन्स हैं वो इस तरीके से चारों तरफ डिस्ट्रीब्यूट रहती हैं, अलग अलग रहती हैं, और इनमें क्या है इस तरीके से नेट लाइक स्ट्रक्चर पाया जाता है लीफ में, ठीक है। तो ऐसा जो अरेंजमेंट होता है उसको हम लोग बोलते हैं रेटिकुलेट वेनेशन। एक्चुअल में जो वेनेशन होता है वो फर्दर दो टाइप का और हो जाएगा, रेटिकुलेट वेनेशन भी आगे फर्दर दो टाइप का होता है, ये अलग बात है, आप उसको अलग पढ़िएगा जाकर के। तो रेटिकुलेट वेनेशन एवं फ्लावर टेट्रामेरस और पेंटामेरस टाइप का होता है। टेट्रामेरस और पेंटामेरस कहने का मतलब क्या होता है, देखिए जो फ्लावर होता है ना, सभी ने फ्लावर देखा होगा, आपने फ्लावर देखा, आपको मिला भी होगा रोज वगैरह, है ना, किसी ने किसी ना किसी ने प्रपोज किया होगा। तो वो प्रपोज वाली बात याद मत करो, याद करो कि जो फ्लावर मिला था या अभी आपके घर में जो फ्लावर लगा हुआ है उसको जब आप देखेंगे तो उसमें आपको एक ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर दिखेगा, ठीक है ना। नीचे की तरफ क्या दिखता है, ग्रीन, एक तो एक ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर ऐसा होता है जो डंठल के रूप में होता है, ठीक है। दूसरा ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर होगा जो लीफ के फॉर्म में आपको दिखाई देगा, जो सबसे नीचे की तरफ पाया जाता है। दूसरा एक स्ट्रक्चर, तीसरा एक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देगा जो कलर्ड होगा, ठीक है, जो कलर्ड स्ट्रक्चर होगा। फिर उस कलर्ड स्ट्रक्चर के सेंट्रल पार्ट में एक लंबा सा आप देखेंगे येलो कलर का या किसी और कलर का, लाइक आपने हिबिस्कस रोसा साइनेंसिस लाइक गुलहड़ के फ्लावर की हम बात करते हैं तो गुलहड़ के फ्लावर में आपने देखा होगा कि रेड रेड कलर के स्ट्रक्चर के चारों तरफ एक बीच से सेंट्रल से एक लंबी सी संरचना निकलती है, ठीक है, जो कि गाइनोशियम का वो रीजन होता है जिसको हम लोग स्टाइल बोलते हैं। और उस गाइनोशियम गाइनोशियम यस गाइनोशियम बोले तो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, और उसी गाइनोशियम पर बहुत सारे छोटे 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 स्ट्रक्चर प्रेजेंट रहते हैं लाइक this. इस तरीके से अगर हम देखें तो मैं बता रहा हूं जो उसको समझिएगा, इस तरीके से ग्रीन, ये तो रेड है समझ लो, ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर है, फिर इस तरीके से ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर होता है, फिर इस तरीके से रेड कलर का स्ट्रक्चर होता है, और यहाँ सेंट्रल से जे लंबी स्ट्रक्चर निकलती है यहाँ से, है ना, लॉन्ग स्ट्रक्चर यहाँ से डेवलप होता है जिसको हम लोग बोलते हैं गाइनोशियम। और ये गाइनोशियम का एक्चुअल स्टाइल वाला पार्ट होता है, और इस गाइनोशियम के ऊपर बहुत सारा इस तरीके से आपने देखा होगा ये स्ट्रक्चर पाया जाता है इस तरीके से, है ना। तो ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको हम लोग बोलते हैं stamen, that means male reproductive organ, ठीक है। तो मैं क्या कहना चाह रहा हूं उसको समझिए, मैं जो बताने जा रहा हूं वो ये है कि टेट्रामेरस और पेंटामेरस कहने मतलब, टेट्रा मतलब होता है चार, पेंटा मतलब होता है पांच। अगर ये जो ग्रीन ग्रीन कलर का जो स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं कैलिक्स। अगर कैलिक्स तीन है, अगर कैलिक्स तीन है तो उसको बोलेंगे ट्राईमेरस, चार है तो बोलेंगे टेट्रामेरस, पांच है तो बोलेंगे पेंटामेरस, क्लियर ना। तो ये जो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर है उसको बोलेंगे कैलिक्स, और कैलिक्स के ऊपर जो कलर्ड स्ट्रक्चर है उसको हम लोग बोलेंगे कोरोला। तो अगर कैलिक्स और कोरोला फोर फोर अरेंजमेंट में है, that means चार कैलिक्स हैं और चार कोरोला हैं, उसको गिनिएगा जाकर के आप, वो जो गुलहड़ के फ्लावर के उसमें तो पांच से कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, पांच भी हो सकते हैं, और वो जुड़ा हुआ होता है। ये भी एक मार्फोलॉजिकल प्लांट में आप अलेवंथ में पढ़े होंगे, जिन लोगों ने कंपटीशन की तैयारी करी होगी उनको अच्छे से पता होगा, बताने का दरकार नहीं। यहाँ पर मैं थ्योरी लेकर के चल रहा हूँ, कॉम्पिटेटिव लेवल का पढ़ा था तो बेटा यहाँ पर मैं लिखता नहीं, मैं सिर्फ आता, हेडिंग डालता और फटाफट आपको उसके बारे में समझा देता, उसके की पॉइंट समझा देता और आपको इसी तरीके से अच्छे से उसको समझा देता, आपके दिमाग में आ जाता, तो ज़्यादा व्यूज जाते, ठीक है। लेकिन अभी मैं एकेडमिक लेवल लेकर चल रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा है यूट्यूब पर अपने बीएससी लेवल का कहीं भी सिलेबस नहीं मिलता है, कहीं भी इतनी अच्छी तरीके से जो ना वीडियोस अपलोड नहीं हो रही हैं, जिससे हमारा कहीं ना कहीं पर जो अलेवन ट्वेल्थ के बच्चे होते हैं वो तो चलो पढ़ लेते हैं, ऑनलाइन क्लासेस कर लेते हैं, लेकिन जो हायर लेवल के बच्चे होते हैं उनको अपने आप ही मत्था पच्ची करना होता है, ठीक है। हालांकि वो बच्चा इंटर से ही निकल के आया है, ऐसा नहीं कि वो एमएससी करके बीएससी कर रहा है, ऐसा नहीं है, इंटर करके ही वो जाता है, तो इतना वेल डेवलप नहीं हो पाता, तो उसको भी पढ़ना ही पड़ता है, ठीक है। क्योंकि अलेवन ट्वेल्थ में तो सब मस्ती किए होते हैं, अलेवेंथ को रेस्ट ईयर समझ के छोड़ देते हैं और ट्वेल्थ में थोड़ी मेहनत करते हैं, तो फिर वो अपने चाचा चाचा कहीं ना कहीं पे लगे मिल जाते हैं जो नकल करवा देते हैं कहीं ना कहीं पे, तो जुगाड़ बन जाती है, तो वहाँ से वो सब तिकड़िम तामड़ा हो जाता है, that means चौपट हो जाता है, या हम कह सकते हैं खराब हो जाता मामला। तो कहने का अर्थ ये समझिए कि यहाँ पर जो ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर होता है उसको कैलिक्स बोलते हैं और जो रेड कलर का स्ट्रक्चर होता है उसको कोरोला बोलते हैं। तो कैलिक्स और कोरोला जो होता है, अगर ये फोर हैं, कितने, चार हैं या चार से ज़्यादा हैं, तो उसको टेट्रामेरस या पेंटामेरस या पॉलीमेरस बोलेंगे, ठीक है। ज़्यादा है तो पॉलीमेरस बोलेंगे। तो टेट्रामेरस हो सकता है या पेंटामेरस टाइप का फ्लावर होता है। That's clear, इतना समझ में आया ना। चलिए अब देखिए इसी के आगे लिखा हुआ है, इस क्लास में इंक्लूड मोस्टली एंजियोस्पर्म, यानी कि अधिकतर जो एंजियोस्पर्म्स हैं वो वुडी नेचर के, लकड़ी के नेचर के होते हैं, ठीक है, जिसमें वुड पाई जाती है, लकड़ी पाई जाती है, ठीक है, नेचर के होते हैं। क्लास डाइकोटिलिडॉन को इस सेपल्स व पेटल्स, अब ये सेपल्स पेटल्स क्या है? अरे सर, अरे भाई सेपल्स और पेटल्स ये यूनिट यहाँ पर लिखी हुई कैलिक्स और कोरोला की। अगर मैं कैलिक्स की बात करूंगा तो कैलिक्स कब बोलूंगा मैं? कैलिक्स तब बोलूंगा जब जो सेपल्स हैं, यानी कि सेपल्स कहने का मतलब कैलिक्स की एक ब्रांच, यानी कि ये जो एक रीजन है इसको हम लोग बोलेंगे क्या? सेपल्स। और इसके जैसे बहुत सारे हैं तो सबको मिला करके हम बोलेंगे क्या? कैलिक्स। समझ में आ रहा है ना? मान लो ये एक मार्कर है, एक मार्कर है, उसी के तरीके से और मार्कर आ जाए तो हम कहेंगे अ ग्रुप ऑफ मार्कर, है ना, ग्रुप है मार्कर का। तो यहां पर अगर हम एक को निकालेंगे तो वो क्या कहलाएगा? मार्कर। और बहुत सारे हैं तो मार्कर्स हो जाते हैं, है ना, बहुवचन लग जाता है। तो वहां पर इंग्लिश नहीं पढ़ा रहा मैं, इसको समझो। मैं कह रहा हूं कि यहां पर जो एक यूनिट है उसको हम बोलेंगे क्या? सेपल्स, यानी कैलिक्स का यूनिट क्या हो जाएगा? सेपल, यानी कि एक अगर है तो सेपल होगा, बहुत सारे हैं तो कैलिक्स होगा। क्लियर? और ये क्या है? पेटल्स। पेटल्स क्या है? कोरोला। कोरोला की जो एक लीफ, वही रोज की अगर आप एक रेड स्ट्रक्चर को आप तोड़ते हैं, रेड लीफ को तोड़ते हैं, तो वो उसकी कहलाएगी क्या? पेटल्स। क्लियर ना? और बहुत सारे यहां पर हैं तो मिलाकर के क्या कहेंगे उसको? कोरोला। ठीक है, तो वही यहां पर कह रहा है सेपल्स व पेटल्स के अरेंजमेंट के आधार पर तीन सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है। यानी कि जो यहां पर सेपल्स और पेटल्स का जो अरेंजमेंट है इसके आधार पर इसे किसे, डाइकोटिलिडॉन क्लास को तीन सब क्लासेस में डिवाइड किया गया है। कौन कौन सी? पहली सब क्लास यहां पर दी गई है पॉलीपेटेली, पॉलीपेटेली जिसमें फ्री पेटल्स होंगे, यानी कि जो पेटल्स होगा, जो पेटल्स बोले तो कोरोला जो होगा, कोरोला कहने का मतलब जो रेड कलर का स्ट्रक्चर होगा वो फ्री होंगे, अलग अलग होंगे, कोई भी जुड़ा नहीं होगा, सब अलग होंगे। ऐसा अरेंजमेंट अगर किसी प्लांट में देखा गया तो उसे सब क्लास पॉलीपेटेली में बेंथम हुकर ने उठा करके रख दिया, समझ रहे हो। उसके बाद में यहां पर है गैमोपेटेली। गैमोपेटेली कहने का मतलब फ्यूज पेटल्स। अगर पेटल्स यहां पर, कोरोला यहां पर अगर फ्यूज हैं, जुड़े हुए हैं, तो उसको उठाया रख दिया कहां? गैमोपेटेली में। लाइक कनेर, कनेर आपने देखा, कनेर येलो कलर का जिसमें फ्लावर आता है, तो उसको उठा के रख दिए कहां? गैमोपेटेली में। थर्ड यहां पर सब क्लास कौन सी है? मोनोक्लोमाइडी। मोनोक्लोमाइडी अगर है, मोनोक्लोमाइडी सब क्लास में क्या रखा गया? यहां पर रखे गए हैं Indistinct sepals and petals, यानी कि ये पता ही नहीं है सेपल्स कौन है और पेटल्स कौन है। कहने का मतलब कुछ ऐसे भी सेपल्स और पेटल्स होते हैं जो एक ही कलर के हो सकते हैं, या तो पेटल्स भी ग्रीन होगा सेपल्स भी ग्रीन होगा, या सेपल्स भी कलर्ड होगा पेटल्स भी कलर्ड होगा। तो ऐसा अगर कहीं अरेंजमेंट देखने को मिला फ्लावर में या किसी प्लांट में, तो उसको उठाए और सीधे थर्ड सब क्लास में रख दिए। समझ में आ रहा है? चलो उसके बाद मैंने यहाँ पर सेकेंड जो आपकी क्लास है जिम्नोस्पर्म, उसको मैंने यहाँ पर डिलीट कर दिया है, उससे कोई लेना देना नहीं है, आपको सिर्फ दो क्लासेस यहाँ पर याद रखनी है। हालांकि जो बच्चे याद रखना चाहें तो उसको कहीं से भी आप अरेंज कर लीजिएगा, मॉडल पेपर वगैरह में रखा होगा, सॉरी मॉडल पेपर वगैरह में लिखा होगा तो वहाँ से देख लीजिएगा, हालांकि उसका कोई लेन देन नहीं है यहाँ पर। लेकिन ये दो जो इंपॉर्टेंट है वही मैं यहाँ पर समझा रहा हूँ। जो तीसरी क्लास यहाँ पर है वो है मोनोकॉटिलिडॉन। अच्छा देखो यहाँ पर एक डिमेरिट और तैयार होता है, जब मैं आपको मेरिट और डिमेरिट पढ़ाऊंगा तो यहाँ पर एक डिमेरिट और तैयार हो गया कि जो मोनोकोटिलिडॉन है वो डाइकोटिलिडॉन के बाद में रखा गया, समझ रहे हो, लेकिन मोनोकोटिलिडॉन को डाइकोटिलिडॉन से पहले रखा जाना चाहिए था बेंथम और हुकर के द्वारा, तो ये एक इनकी गलती नहीं पकड़ी जाती, ठीक है। लेकिन ये हो गया, कोई बात नहीं। अब दो बेचारे बंदे इतना बड़ा क्लासिफिकेशन दे रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो खामियां निकलेगी ही। तो यहाँ तो सभी लोग अच्छे अच्छे हैं लेकिन फिर भी गलतियां हो जाती हैं। तो क्लास थ्री देखिए मोनोकोटिलिडॉन, इसमें देखिए क्या लिखा है, बेंथम व हुकर द्वारा क्लास मोनोकोटिलिडॉन में उन एंजियोस्पर्म्स को रखा गया है जिनके एम्ब्रियो में केवल एक कोटिलिडॉन पाया जाता है तथा लीव्स में तथा लीव में पैरेलल वेनेशन, लीव में पैरेलल वेनेशन बोले तो ऐसी लीफ जो साइड से एकदम प्लेन होगी, पैरेलल वेनेशन, इसमें किसी भी तरीके का अरेंजमेंट या उभारनुमा रचना नहीं होगी, इस तरीके से वेन होगा और इस तरीके से लीफ होगी, लाइक यूकेलिप्टस आप देखे होंगे, और इसके अंदर जो वेनेशन होगा, लाइक जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो इस तरीके से एकदम सीरियल, सॉरी ये तो अलग टाइप का हो गया, इस तरीके से होगा सीधा सीधा, ठीक है, ये इस तरीके से जो वेनेशन होगा उसको अपन लोग बोलते हैं पैरेलल वेनेशन, और ये भी दो टाइप का होता है। क्या लिखा, पैरेलल वेनेशन एवं फ्लावर ट्राईमेरस टाइप का। वही ट्राईमेरस टाइप बोले तो यहां पर सेपल्स और पेटल्स, सेपल्स और पेटल्स कैलिक्स और कोरोला कितने होंगे, तीन होंगे, ठीक है। फ्लावर में कैलिक्स और कोरोला कितना होगा, तीन होगा, इसीलिए इसको ट्राईमेरस में रख दिया गया, ठीक है, ट्राईमेरस टाइप का होता है। क्लियर। इस टाइप के एंजियोस्पर्म, इस टाइप के एंजियोस्पर्म जनरली हर्बेशियस फॉर्म में पाए जाते हैं। जनरली किस फॉर्म में पाए जाते हैं, हर्बेशियस फॉर्म में पाए जाते हैं, ठीक है, जिनको नॉर्मली या सामान्यतः मोनोकॉट्स कहते हैं, जिनको सामान्य रूप से अपन लोग क्या कह सकते हैं, मोनोकॉट कहते हैं। देखिए बेंथम और हुकर ने मोनोकॉट में या मोनोकॉटिलिडॉन क्लास में कुल सात सीरीज को इंक्लूड किया है। कितनी सीरीज यहाँ पर दी हैं? केवल सात सीरीज यहाँ पर दी हैं, जिनमें कई ऑर्डर और फैमिलीज को क्लासिफाइड किया गया है, जिनमें बहुत सारे ऑर्डर और क्लासी फैमिली को क्या किया गया है, क्लासिफाइड किया गया है। सो स्टूडेंट्स, ये इतना हमारा हो गया। अब इसके बाद में बेंथम और हुकर का जो Classification सिस्टम अपन लोग देख लिए। अब इसकी जो मेरिट और डीमेरिट है उस पर भी क्या होता है, शॉर्ट नोट आता है, तो वो हम लोग अब यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। बेंथम और हुकर के क्लासिफिकेशन की मेरिट्स क्या है और डीमेरिट्स क्या है। ओके, चलिए बच्चों, हम लोग इसका मेरिट और डीमेरिट के बारे में देख लेते हैं। मेरिट जो है उसको हम लोग बोलते हैं गुण, और डीमेरिट कहने का मतलब दोष। इसके क्या प्रॉपर्टी है, क्या गुण है, जो बेंथम हुकर ने Classification सिस्टम अपना दिया है उसका क्या इंपॉर्टेंट रोल है, और इसमें जो इंपॉर्टेंट रोल्स के अलावा जो कुछ गलतियां इन्होंने की हैं उन गलतियों के बारे में भी यहाँ पर आता है। तो मेरिट और डीमेरिट इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा हम यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा अच्छे से देखते हैं। और मैं यहाँ पर आपको डेफिनेटली थ्योरी बोलने वाला हूँ पॉइंट वाइज पॉइंट, तो आप उसको पेन कॉपी निकालिए, लिखना शुरू कीजिए, ठीक है। और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट आता है इसके ऊपर, इतना याद रखिएगा, तो इसको लिख लीजिए। तो पहला पॉइंट यहाँ पर लिखिए, बेंथम एंड हुकर द्वारा प्रपोज Classification सिस्टम एक ओरिजिनल नेचुरल Classification सिस्टम है। कैसा है? एक ओरिजिनल नेचुरल Classification सिस्टम है जो ओरिजिनल प्लांट स्पेशमेंट के, ओरिजिनल प्लांट स्पेशमेंट यानी कि जो प्लांट का स्पेशमेंट है, स्पेशमेंट कहने का मतलब क्या है कि हम किसी प्लांट की स्पेशमेंट को काट लें। लाइक आप लोगों ने जब प्रैक्टिकल किया था तो प्रैक्टिकल में आपको स्पेशमेंट जो दिखाया गया है ना, बिल्कुल वही जो ओरिजिनल प्लांट स्पेशमेंट के ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन कहने का मतलब होता है कि हम उसको ऑब्जर्व करें, देखें, और देख करके हम क्या करेंगे, उसको क्लासिफाइड करेंगे, ठीक है। ऑब्जर्वेशन पर आधारित है, ठीक है। यह Classification सिस्टम किसी अन्य Classification सिस्टम की कॉपी नहीं है, यानी कि ये जो Classification सिस्टम दिया गया है ये ओरिजिनली दिया गया है, ये किसी दूसरे Classification सिस्टम को देख करके नहीं दिया गया है, ठीक है। चलिए दूसरा पॉइंट लिखें। दूसरा पॉइंट, इस क्लासिफिकेशन में फैमिलीज की स्टार्टिंग की दी गई है, यानी कि जो फैमिली की स्टार्टिंग की है, इस जो Classification सिस्टम में क्या है, इस Classification सिस्टम में जो फैमिलीज हैं, जो फैमिलीज हैं इसकी की स्टार्टिंग दी गई है। क्या दी गई? की स्टार्टिंग। जो की यहां पर पॉइंट हैं, जो की पॉइंट्स हैं उनको दिया गया है। तो क्या लिखा, इस क्लासिफिकेशन में फैमिलीज की starting keys, starting keys K E Y S, starting keys को दिया गया है, जिनके आधार पर उस फैमिली में जिनके आधार पर उस फैमिली में इंक्लूड प्लांट की आइडेंटिफिकेशन इजीली से किया जा सके, यानी कि जो प्लांट का आइडेंटिफिकेशन है उसको आसानी से किया जा सके। तो कुछ की यहाँ पर दी गई हैं, कुछ कीज यहाँ पर दी गई हैं फैमिलीज की, जिसके आधार पर जो हमें पता होगा उसके आधार पर हम क्या कर देंगे, प्लांट का क्लासिफिकेशन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट लिखिए बेटा। इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में प्लांट को इसकी हैबिट तथा हैबिटेट के आधार पर भी क्लासिफाइड किया गया है, यानी कि जो इसका हैबिट और हैबिटेट है उसके आधार पर भी इसको क्या किया गया है, क्लासिफाइड किया गया है। ठीक है, जिसके आधार पर प्लांट्स की सही आइडेंटिटी में सहायता मिलती है, यानी कि पहचान में सहायता मिलती है। ठीक है, अगला पॉइंट लिखें, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में फर्स्ट ऑर्डर यानी कि जो पहला ऑर्डर है वो है रेनेल्स। इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में फर्स्ट ऑर्डर जो है वो क्या है, इसको याद रखिएगा, रेनेल्स है। ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी है। तो बेंथम हुकर द्वारा जो क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया गया उसमें पहला ऑर्डर कौन सा है, तो आप कहेंगे सर रेनेल्स है, एक नंबर पक्का। फर्स्ट ऑर्डर रेनेल्स माना जाता है या रेनेल्स के फॉर्म में रखा गया है, जिसे एंजियोस्पर्म्स का मोस्ट प्रिमिटिव ऑर्डर, सबसे पहला ऑर्डर एंजियोस्पर्म्स का माना जाता है। अतः क्लासिफिकेशन में इसकी जगह सही है, यानी कि जो क्लासिफिकेशन किया गया है, ये रेनेल्स जो ऑर्डर दिया गया है ये बिल्कुल सही है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। इसी में लिख लीजिए, इस क्लासिफिकेशन में ग्रेमिनी फैमिली ब्रैकेट में चार सौ नौ लिख दीजिएगा। चार सौ नौ इसका एक सीरियल नंबर है, ठीक है, चार सौ नौ नंबर पे ये फैमिली रखी गई, that means चार सौ नौ फैमिलीज को यहाँ पर दिया गया है, याद रखिएगा। तो क्या लिखा, इस क्लासिफिकेशन में ग्रेमिनी फैमिली एंजियोस्पर्म्स की लास्ट फैमिली मानी जाती है। एंजियोस्पर्म्स की क्या है ये लास्ट फैमिली मानी जाती है, अतः क्लासिफिकेशन में इसका प्लेस सही है, इसका स्थान बिल्कुल सही है। चलिए इसके बाद में हेडिंग डाल दीजिए डीमेरिट। ये तो मेरिट्स की बात हो गई, पांच मेरिट बहुत हैं। अब डीमेरिट में आप देखिए यहां पर पहला पॉइंट लिख लीजिए, बेंथम एंड हुकर के बेंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन सिस्टम की मेन डीमेरिट इसमें, यानी कि जो मुख्य डीमेरिट है इसमें gymnospermae की उपस्थित है, यानी कि जो gymnospermae को यहां पर इन्होंने इंक्लूड कर दिया, सबसे बड़ी डीमेरिट तो इनकी यही है, सबसे बड़ा दोष तो इस क्लासिफिकेशन सिस्टम का यही है कि आपने यहां पर किसको इंक्लूड कर दिया, gymnospermae को इंक्लूड कर दिया, जिसमें फ्लावर होता ही नहीं है, है ना, फ्लावर लाइक स्ट्रक्चर होता है बट फ्लावर नहीं होता, फ्रूट बनेगा। पढ़ा है हम लोगों ने बीएससी फर्स्ट ईयर में ना। तो क्या लिखा, उपस्थित है, लिखें इसमें, इसी में लिखें gymnospermae को एंजियोस्पर्म्स से मोस्ट प्रिमिटिव माना जाए मोस्ट प्रिमिटिव माना गया है। अतः इस क्लासिफिकेशन सिस्टम का जिम्नोस्पर्म्स का सही स्थान डाइकॉट से पहले, यानी कि जो डाइकॉट यहाँ पर क्लास दिया गया है उससे पहले जिम्नोस्पर्म्स को रखा जाता तो बेटर है, ठीक है। तो ये गलत है कि डाइकॉट के बाद में जिम्नोस्पर्म आ गया, जिम्नोस्पर्म के बाद में मोनोकोटिलिडॉन को रखा गया है, ठीक है। तो ये गलत ऑर्डर है, इस वजह से इनकी ये डिमेरिट पकड़ी गई। नेक्स्ट पॉइंट लिख लीजिए, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में बेंथम एंड हुकर द्वारा कुछ सीरीज एक स्पेशल कैरेक्टर पर बेस्ड एक दूसरे से आधारित एक दूसरे से अलग सीरीज में रखी गई हैं। यानी कि जो स्पेशल कैरेक्टर है, कुछ प्लांट के ऐसे स्पेशल कैरेक्टर हैं जो एक जैसे मिलते हैं, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया है कि अलग अलग सीरीज में रख दिया उनको, ठीक है, अलग अलग सीरीज में रख दिया जो इसका सही प्लेस नहीं है, ठीक है। तो दो ऐसे मतलब दो ऐसे प्लांट हैं जिनकी सीरीज जो है, जिनके कैरेक्टर जो एक जैसे मिल रहे हैं, लेकिन कर क्या दिया इन्होंने, इन्होंने उन प्लांट्स को अलग अलग सीरीज में इंक्लूड कर दिया, ठीक है। तो ये गलत हो गया, तो ये सीरीज की गलत हो गई, इस वजह से ये डिमेरिट बन गया। अगला पॉइंट लिखिए, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में डाइकॉट के बाद मोनोकॉट को रखा जाना इवोल्यूशन पॉइंट से सही नहीं है। बिल्कुल सही बात है, इवोल्यूशनरी पॉइंट से डाइकॉट को मोनोकॉट से पहले रख दिया तो ये सही नहीं है, इसलिए क्या हो गया, ये इसका डिमेरिट हो गया। अगला पॉइंट, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में कुछ मुख्य फैमिली फॉर एग्जांपल कंपोजिटी व ऑर्किडेसी, कंपोजिटी व ऑर्किडेसी का इनके कैरेक्टर के आधार पर प्लेसमेंट सही नहीं है। यानी कि जो कैरेक्टर इनके हैं इसके आधार पर जो इसका प्लेसमेंट है वो सही नहीं है इन दो फैमिलीज को लेकर के, तो ये भी इसका एक डिमेरिट है। अगला पॉइंट लिख लीजिए, लास्ट है, इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में बेंथम एंड हुकर ने कुछ पास की रिलेटेड फैमिलीज, यानी कि कुछ पास की जो रिलेटेड फैमिलीज हैं, ऐसी फैमिली जो पास पास की नजदीकियां, that means दोनों के कैरेक्टर एक जैसे हैं, कहने का मतलब ये है, ठीक है, कुछ पास पास की फैमिलीज को बिना किसी स्पेसिफिक रीजन के इन्हें डिस्प्लेस किया गया, ठीक है। यानी कि अब ये पता ही नहीं था इनको कि ये क्यों हम हटा रहे हैं यहाँ से, इसको हटा क्यों रहे हैं, और जो कि बिल्कुल पास पास की वो फैमिलीज हैं, यानी कि कैरेक्टर में बिल्कुल एक दूसरे के सिमिलर हैं, ठीक है। स्पेसिफिक रीजन के इन्हें डिस्प्लेस किया गया है, जिसके कारण इन फैमिलीज का प्लेसमेंट सही नहीं है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये हमारा मेरिट और डिमेरिट हो गया। आशा है आप लोगों ने लिख लिया होगा, और अगर ये लेक्चर पसंद आया है तो मेरे लेक्चर को इसी तरीके से लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए अपने दोस्तों में, और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे मैं जो भी वीडियो लेक्चर डालूंगा वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मुलाकात करते हैं। Thanks a lot.